नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आप सभी का MAHARSHI STUDY में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम प्रश्नावली 5.7 का क्वेश्चन नंबर 13 को सॉल्व करेंगे। देखिएगा क्वेश्चन हमारा दिया है कि y बराबर थ्री कॉस ब्रैकेट में log x plus four sine bracket में log x है, तो दर्शाइए कि x square y two plus x y one plus y बराबर में जीरो। ठीक है, देखिए इसमें सबसे पहले ध्यान देंगे कि ये वाई टू का मान हम लाएंगे कहाँ से। तो देखिए ये हमारा डी टू वाई अपान में डी एक्स स्क्वायर बराबर हम रखेंगे वाई टू। ठीक है, मतलब ये है कि जहाँ पर ये लिखा हो डी टू वाई अपान में डी एक्स स्क्वायर, इसके स्थान पर हम वाई टू लिख सकते हैं। और ये वाई वन कैसे लिखेंगे, तो इसको हम लिखेंगे डी वाई अपान में डी एक्स बराबर वाई वन। ठीक है, जहाँ पर ये d y by d x लिखा हो उसको जगह पे हम वाई वन लिख देंगे। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम दिया है कि डी टू वाई, तो इससे हमें पता चल जाता है कि हमें इसका, इसका हमें दो बार Avkalan करना है। ठीक है, तो चलिए लिख लेते हैं पहले इसको, y बराबर थ्री कॉस ब्रैकेट में लॉग x और प्लस में फोर और साइन ब्रैकेट में लॉग x। ठीक है, ये इतना हो गया। अब इसका हम लिखेंगे x के सापेक्ष Avkalan करने पर। तो, तो देखिए यहाँ पर हमारा y का हो जाएगा dy और अपान में x के सापेक्ष हो रहा था dx बराबर में फिर लिखेंगे d अपान में dx और इसको हम उतार देंगे ब्रैकेट में थ्री कॉस और ब्रैकेट में हो जाएगा log x plus four sine और ब्रैकेट में log x। यहाँ पर इसको बड़ा ब्रैकेट कर देते हैं। तो अब देखिए इसको बारी बारी से हम सॉल्व कर लेते हैं। तो ये थ्री है तो अचर पद है तो इसको बाहर ले लिए। उसके बाद से कॉस लॉग एक्स, ठीक है, तो इसका फॉर्मूला होता है ये लॉग एक्स के स्थान पर हम मान मान लीजिए यहाँ पर एक्स दिया है। ठीक है, तो कॉस एक्स का हमारा Avkalan होता है माइनस साइन एक्स फॉर्मूले से। तो देखिए इसका हो जाएगा हमारा माइनस साइन और एक्स के स्थान पर दिया लॉग एक्स तो हो जाएगा लॉग एक्स। ठीक है, अब इसके बाद से हम लिखेंगे, अब केवल लॉग एक्स का Avkalan करेंगे तो इसको लिखेंगे डी अपान में डी एक्स और लॉग एक्स लॉग एक्स और प्लस लगाए तो प्लस फोर अचर पद है तो बाहर लेंगे। फिर देखिए अब साइन साइन और इसको मान लेंगे यक्स, तो साइन यक्स का हमारा फॉर्मूला होता है कॉस यक्स, तो इसको लिखेंगे कॉस और यक्स के स्थान पर लॉग एक्स दिया है तो ये हो जाएगा लॉग एक्स। ठीक है, फिर लॉग एक्स का Avkalan करेंगे तो लिखेंगे डी अपान में डी एक्स और ये लॉग एक्स। तो अब कर लेंगे इसको, ये माइनस है तो थ्री इसके साथ गुणा कर रहा है तो माइनस में थ्री साइन लॉग एक्स, ठीक है। और देखिए लॉग एक्स का फॉर्मूला होता है क्या, लॉग एक्स बराबर हो तो हम लिखते हैं वन अपान में एक्स, ठीक है, डी अपान में डी एक्स करके दिया हो तो यहाँ पर लॉग एक्स दिया है तो गुणे में वन अपान में एक्स, फिर प्लस ये फोर दिया है और कॉस लॉग एक्स दिया है, यहाँ भी लॉग एक्स है तो गुणे में वन अपान में एक्स। तो हमारा फाइनली डी वाई अपान में डी एक्स बराबर आ जाएगा क्या, minus three sine log x और अपान में एक्स, ये इसके साथ गुणा हो जाएगा, फिर प्लस में फोर कॉस लॉग एक्स और अपान में एक्स, ठीक है। अब देखिए इन दोनों का हर बराबर है तो इसको हम ऐसे लिख लेंगे डी वाई अपान में डी एक्स बराबर minus three sine log x plus four cos और लॉग एक्स और अपान में केवल एक ही एक्स हो जाएगा क्योंकि हर बराबर है तो इन सबको एक में करके अपान में इतना कर दिए। तो ये हमारा एक बार Avkalan हो गया, ठीक है। अब दोबारा इसका करेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमने स्टार्टिंग में ही बताया था कि डी वाई अपान में डी एक्स बराबर क्या हम मानेंगे, वाई वन, ठीक है, तो ये वाई वन। तो अब देखिए इसका हम लिखेंगे पुनः एक्स के सापेक्ष आकलन करने पर, तो लिख लेते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर अब ये हमारा क्या है, यहाँ पर दिया है डी वाई अपान में डी एक्स, तो इसको लिखेंगे हम डी टू वाई अपान में डी एक्स पावर में टू, ठीक है। अब उसके बाद से यहाँ पर लिखेंगे डी बाई डी एक्स और इसको हम उतार देंगे यहाँ पे, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री साइन और लॉग एक्स और प्लस में फोर कॉस और लॉग एक्स और अपान में यह है एक्स। अब इसमें देखिए ये हमारा अंश और हर के रूप में हो गया है क्योंकि ये अपान में यक्स दिया है तो ये अंश और हर के रूप में हो गया। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, देखिए फॉर्मूला हमारा क्या होता है, यहाँ पर देख लीजिए, डी अपान में d x u upon v बराबर में वी डी अपान में डी एक्स और you minus you फिर डी अपान में डी एक्स और ये वी और पूरे का अपान में वी स्क्वायर, ठीक है, ये हमारा होता है। तो देखिए u बराबर हम क्या मानेंगे, u ऊपर है तो ऊपर वाला मानेंगे, u बराबर हमारा हो जाएगा minus three sine log x और प्लस में फोर cos log x, ठीक है। U बराबर हमारा ये ऊपर वाला पूरा हो जाएगा और v बराबर क्या हो जाएगा, x, केवल x हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस फॉर्मूले पे हम रख लेते हैं। तो देखिए हम लिखेंगे, पहले दिया है v, तो v बराबर है x, तो ये हो जाएगा x, फिर दिया है d अपान में dx और फिर दिया है u, तो u का मान ये है तो रख देंगे यहाँ पर minus three sine log x plus में फोर कॉस लॉग एक्स, फिर माइनस में दिया है क्या u, तो u का मान रखेंगे minus three sine log x, फिर प्लस में फोर कॉस लॉग एक्स, फिर क्या हो जाएगा, दिया है क्या d अपान डी एक्स और v, तो फिर हो जाएगा d अपान में डी एक्स और v बराबर क्या है x, तो ये हो जाएगा x। देखिए पूरे के अपान में we square है तो इसके पूरे के अपान में रहेगा we square, मतलब कि x square रहेगा, ठीक है, ये बराबर यहाँ रहेगा। अब देखिए अब इसको Avkalan कर लेंगे इसका हम, तो यक्स को हम ऐसे ही उतार लेंगे, ये हो गया हमारा यक्स। फिर इसका Avkalan करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या दिया है, माइनस थ्री को तो हम पहले ले ले रहे हैं बाहर, तो ये माइनस थ्री हो गया। उसके बाद से साइन लॉग यक्स, तो इसका क्या हो जाएगा कॉस, और यक्स के स्थान पर दिया है लॉग यक्स, फॉर्मूले से होगा ये, तो लिख देंगे लॉग एक्स। फिर देखिए अब लॉग एक्स का Avkalan करेंगे तो लिख लेंगे डी अपान में डी एक्स और लॉग एक्स, ये तो इतना हो गया। अब इसका करेंगे, ये देखिए x इसके साथ गुणा कर रहे हैं तो x को हम बाहर ही रखते हैं, फिर ये प्लस है तो प्लस फोर यहाँ पर लिख देंगे। फिर इसका हम Avkalan करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस साइन और एक्स के स्थान पर लॉग एक्स है तो ये हो जाएगा लॉग एक्स, ठीक है। उसके बाद से लिखेंगे डी अपान में डी एक्स, यहाँ पर लिखेंगे लॉग एक्स, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ पर माइनस है तो ये माइनस लगाएंगे, फिर अब इसको उतार देंगे तो ये माइनस में थ्री साइन लॉग एक्स, फिर प्लस फोर कॉस लॉग एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इस यक्स का Avkalan होता है एक, तो एक का गुणा हम इसमें करेंगे तो ये इतना ही रह जाएगा। तो अब देखिए और अपान में क्या है, अपान में है यक्स स्क्वायर। तो अब इसको आगे कर लेंगे तो ये x, फिर ये हो जाएगा माइनस में थ्री कॉस लॉग एक्स, इस लॉग एक्स का Avkalan होता है एक, सॉरी इस लॉग एक्स का Avkalan होता है वन अपान में एक्स, फिर प्लस फोर माइनस में साइन लॉग एक्स और इसका हो जाएगा वन अपान में एक्स, ठीक है। अब इसका देखिए, अब इसको हम ब्रैकेट से पहले है क्या माइनस, तो इसको हम खोल लेंगे तो ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा plus three sine log x और ये माइनस है, सॉरी ये प्लस है तो ये हो जाएगा minus four cos log x और अपान में क्या दिया है एक्स का स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए ये इसके साथ गुणा कर रहा है, तो जब ये गुणा करेगा तो अपान में हो जाएगा यक्स और यक्स इसके साथ जब गुणा करेगा तो अपान में हो जाएगा यक्स, तो मतलब कि हर दोनों का बराबर है, इसका भी और इसका भी। तो इसको देखिए हम लिखेंगे क्या, पहले इस यक्स को लिखेंगे और फिर इसको हम लिखेंगे क्या, minus three cos log x और प्लस, यहाँ देखिए ये माइनस है और ये फोर प्लस में है तो हो जाएगा इसको माइनस कर देंगे फोर साइन लॉग एक्स और अपान में क्या है एक्स, फिर ये है plus three sine log x minus में फोर कॉस लॉग एक्स और सबके अपान में है एक्स का स्क्वायर, इससे ये हमारा कट जाएगा। तो देखिए डी टू वाई अपान में डी एक्स स्क्वायर और बराबर में हमें क्या मानना है, बराबर में हमें मानना है वाई टू। हमने स्टार्टिंग में ही बताया था कि डी टू वाई अपान में डी एक्स स्क्वायर बराबर मानेंगे हम वाई टू, ठीक है। तो वाई टू बराबर या डी टू वाई अपान में डी एक्स स्क्वायर बराबर हमारा आएगा Minus three cos log x minus में four sine log x plus three sine log x minus में फोर कॉस लॉग एक्स और अपान में एक्स का स्क्वायर, ठीक है। इतना हमारा आ गया। अब देखिए आगे कर लेते हैं इसको। अब देखिए मान हमने इतना निकाल लिया। देखिए क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि x square y two plus में x y one plus y बराबर में जीरो हमें सिद्ध करना है, ठीक। तो वाई टू का मान रख देना है यहाँ पे और यहाँ पर वाई वन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा दिया है डी वाई अपन में डी एक्स बराबर y two y one, y one बराबर इतना आया है और नीचे देखिए ये वाई टू बराबर इतना हमें आ गया है। तो देखिए इसका हम बस मान रख देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने लिख लिया है इतना बराबर हमें जीरो सिद्ध करना है। तो देखिए ये वाई वन, वाई वन बराबर इतना वाई वन के स्थान पर रखेंगे और वाई टू बराबर इतना हम सिद्ध किए थे तो इसको हम वाई टू के स्थान पर रखेंगे, ठीक है। इसको हमने अलग से नोट करके आपके पास आपको दिखाया है। तो देखिए पहले दिया है एक्स स्क्वायर, तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर और फिर वाई टू का मान रखेंगे। तो वाई टू का मान हमारा आया था। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमने वाई टू की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दिया है, ठीक है। ये वाई टू है, ये एक्स स्क्वायर, तो ये एक्स स्क्वायर हो गया और ये वाई टू का इतना वैल्यू आया था तो यहाँ पर हमने पुट कर दिया। फिर दिया है प्लस, तो यहाँ पर हमने प्लस लिख दिया है। अब यक्स लिखेंगे तो यहाँ पर लिख लेते हैं यक्स, ये देखिए बराबर में है ये, और उसके बाद से ये यक्स, फिर वाई वन की वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे। तो देखिए वाई वन का हम पुट कर लेते हैं। तो अब देखिए अब यहाँ पर यक्स है तो यक्स लिख लिया और फिर वाई वन की वैल्यू यहाँ पर हमने रख लिया। अब देखिए अब ये प्लस है तो यहाँ पर लिखेंगे प्लस, और फिर देखिए वाई दिया है तो वाई बराबर हमारा क्या था, देखिए क्वेश्चन में हमारा दिया है वाई बराबर हमारा इतना दिया है, वाई बराबर थ्री कॉस, जिसको हम इसका Avkalan किए हैं, तो इस मान को हम यहाँ पर y के स्थान पर यहाँ पर प्लस ला के रख देंगे। तो y बराबर हमारा क्या था, तो देखिए यहाँ पर हमने y की वैल्यू भी रख दी है, ठीक। तो देखिए इससे ये हमारा कट जाएगा और इससे ये कट जाएगा, ठीक है। तो अब ये हमारा क्या आ जाएगा, अब केवल ये अपान में अब कोई नहीं बचा है तो इसको अब उतार देंगे तो ये बचेगा हमारा, देखिए उतार लेते हैं।
तो अब देखिए, अब यहाँ पर ये वाली वैल्यू यहाँ पर हमने ये यहाँ तक रख दिया, ठीक है। उसके बाद ये प्लस है और यहाँ पर ये माइनस है, तो प्लस और माइनस यहाँ पर हो जाएगा माइनस। उसके बाद से ये वाली वैल्यू यहाँ पर हमने ये रख दिया, फिर ये प्लस है तो यहाँ पर प्लस लिख के उसके बाद ये वाली वैल्यू यहाँ पर हमने रख दिया, ठीक है। तो अब ये माइनस है, माइनस थ्री कॉस इससे, तो ये देखिए इससे ये हमारा कट जाएगा, फिर minus four sine log x ये इससे हमारा कट जाएगा ये वाला, ठीक है, क्योंकि ये प्लस ये माइनस में है और ये प्लस में है तो ये कट गया। फिर देखिए थ्री साइन लॉग एक्स, तो इससे हमारा ये प्लस में है और ये देखिए ये माइनस लगा है तो ये कट जाएगा, इससे आगे माइनस है यहाँ पर तो इससे ये कट जाएगा। फिर ये देखिए ये माइनस में है और ये प्लस में है, तो सारे सारे कट गए, तो बराबर हमारा जीरो आ गया, ठीक है। तो ये हमारा प्रूव हो गया। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करिएगा। धन्यवाद।